Hello guys, welcome to Defence Spectrum. जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि जो मेरा पढ़ाने का तरीका है वो सबसे बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, क्योंकि मैं जिस फॉर्मेट में आप लोग को चीज़ें पढ़ाता हूँ वो होता है Workbook फॉर्मेट। तो जैसे कि मैंने अभी आपको Workbook 6 में आपको मैंने ग्लोबलाइजेशन के बारे में बेसिक्स अंडरस्टैंडिंग कराई कि ग्लोबलाइजेशन क्या होता है, ग्लोकलाइजेशन क्या होता है। उसी तरीके से अब हम इम्पैक्ट्स के बारे में Workbook 7 में हमने देखा कि सबसे पहले हमने देखा कि पॉलिटिकल सिस्टम पे क्या इम्पैक्ट होता है ग्लोबलाइजेशन का, सोशल इंस्टीट्यूशंस जैसे कि फैमिली, मैरिज, कास्ट, रिलीजन पे क्या इम्पैक्ट है। फिर हमने वुमेन, ट्राइबल, इन सब पे देखा क्या इम्पैक्ट है। बट याद रखना, ये मैंने आपको डिफरेंट डिफरेंट Workbook में बहुत ही डिटेल्ड लेक्चर में सब कुछ बहुत ही डिटेल्ड एंड कॉम्प्रहेंसिव पढ़ाया है, ठीक है। और चीज़ों को इतना क्रिस्प करके पढ़ाया है कि आप लोगों को हर चीज़ के दो कॉन्सेप्ट दे के मैंने पढ़ाया है कि पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या रहा और निगेटिव इम्पैक्ट क्या रहा। और मैं तुम्हें इस चीज़ की सब बच्चों को गारंटी दे सकता हूँ कि जिसने ग्लोबलाइजेशन का इम्पैक्ट्स पढ़ा है ना, कोई भी ऐसे आ जाए, कोई सा भी ऐसे आ जाए, आई गारंटी you that कि आप ग्लोबलाइजेशन का पॉइंट उसमें पक्का लिख के आ सकते हो। क्यों? क्योंकि आज की डेट में जो भी कुछ हो रहा है वो ग्लोबलाइजेशन की वजह से ही हो रहा है। उसका कहीं ना कहीं पॉजिटिव इंपैक्ट भी रहा है और नेगेटिव इंपैक्ट भी रहा है। तो मैंने यहाँ पे मैरिजेस पे क्या इंपैक्ट रहा, family, caste, religion, education, health, women, elderly, tribals, environment, technology, agriculture, infrastructure, सबके पॉजिटिव इंपैक्ट क्या रहा, नेगेटिव इंपैक्ट, एक डिटेल्ड हर एक टॉपिक को लेके सब कुछ। टोटल 4 Workbook लगी हैं समझाने में। एक तो Workbook 6 तो सिर्फ बेसिक्स के लिए थी और 4 Workbook में मैंने पूरा डिटेल्ड समझाया है। देखो, जैसे सबसे पहले हमने मैं इसमें देखा पॉलिटिकल सिस्टम पे क्या इंपैक्ट रहा, पहले देखा पॉजिटिव इंपैक्ट। तो मैंने आपको इसमें 4 पॉइंट समझाए हैं कि ग्लोबल अकाउंटेबिलिटी बढ़ गई है, यूनिवर्सल वैल्यूज़ बढ़ गई है, इंटर कंट्री डायलॉग्स के बारे में बताया। फिर मैंने आपको कुछ पब्लिक सर्विसेज के कुछ एग्जाम्पल्स दिए, जैसे कि स्कैंडिनेवियन कंट्रीज से इंस्पायर होकर हम लोग लोकपाल एक्ट ले, लेकर आए। देख रहे हो, कहीं ना कहीं करप्शन को डील करने के लिए हमने स्कैंडिनेवियन कंट्रीज से कुछ एग्जाम्पल्स को लेके अपनी कंट्रीज में, अपनी कंट्री में इंप्लीमेंट किया है, ठीक है। तो फिर हमने देखा कि उसके नेगेटिव इंपैक्ट क्या रहे, ठीक है, जैसे कि रोल ऑफ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस क्या है, homogenization of polity, loss of domestic sovereignty. देख रहे हो, इस तरीके से पहले हमने पूरा का पूरा पॉलिटिकल सिस्टम समझ लिया। तो आपको कहीं भी कोई भी एक ऐसा ऐसे आता है कि जो कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी और पॉलिटिकल सिस्टम के अराउंड घूमेगा, तो आप पक्का इन पॉइंट्स को कहीं ना कहीं वहाँ पे इसकी ब्रेन स्टॉ-, अपनी ब्रेन स्टॉर्मिंग करके, या जिसको बोलते हैं ब्रेन स्टॉर्मिंग, मतलब अपने दिमाग को चला के आप पॉइंट्स को वहाँ पे ऐड कर सकते हो। सेकंड पॉइंट हमने समझा मैरिजेस के बारे में कि मैरिजेस का पॉजिटिव इंपैक्ट क्या रहा, कि आजकल लव मैरिज होती है। जब लव मैरिजेस होंगी, इंटरकास्ट मैरिज होंगी, तो कहीं ना कहीं जो कास्ट रिजिडिटी है ना वो खत्म हो जाएगी।
चाइल्ड मैरिज बंद हो गए, क्यों? क्योंकि ग्लोबलाइजेशन हुआ तो लोगों का दिमाग खुला, एक इगैलिटेरियन वैल्यूज़ की बात होने लग गई। बट हाँ, कहीं ना कहीं नेगेटिव इंपैक्ट भी रहा मैरिज पे, जैसे सेक्रेडनेस ऑफ मैरिज वो कहीं ना कहीं थोड़ी कम हो गई, ठीक है। आजकल लिव इन रिलेशन का कॉन्सेप्ट चल गया है, ठीक है, एक सेम सेक्स मैरिज की बात होने लग गई है, इंक्रीजिंग डाइवोर्स रेट बहुत ज़्यादा हो गया है। तो कहीं ना कहीं कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट है और कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक नेगेटिव इंपैक्ट भी रहे। तो उसके बाद हमने देखा कि फैमिली पे क्या इंपैक्ट पड़ा, सोशल गैदरिंग कुछ पॉइंट्स लिए, decision making power, economic benefits, ठीक है। फिर कुछ नेगेटिव पॉइंट्स हैं, जैसे एल्डरली जो होते हैं उनकी कहीं ना कहीं केयर थोड़ी कम हो गई। फैमिली इमोशनल बेसिस की बात कर रहा हूँ, टेक्नोलॉजिकली हेल्थ केयर में इंप्रूवमेंट हुआ है बट नेगेटिवली इस तरीके से देखा जा सकता है। न्यू, न्यूक्लियराइजेशन ऑफ फैमिलीज भी हुई। फिर मैंने कास्ट के बारे में आप लोग को पढ़ाया कि कास्ट के पॉजिटिव इंपैक्ट क्या रहे ग्लोबलाइजेशन के कास्ट पे, फिर कुछ नेगेटिव इंपैक्ट बताए, ठीक है। इंटरकास्ट मैरिज बढ़ गई, प्रोफेशनलिस्ट एजुकेशन में बढ़ गए। और देखो मैंने आपको चार्ट्स बनवाए हैं, देखो अगर नेगेटिव पॉइंट्स देखना है ग्लोबलाइजेशन का कास्ट पे, ग्लोबलाइजेशन बढ़ी, टेक्नोलॉजी बढ़ गई। जब टेक्नोलॉजी बढ़ गई तो जो स्किल लोग हैं उनको तो जॉब मिल गई, बट जो अनस्किल्ड है वो लोग कहाँ जाएंगे? वो इनफॉर्मल सेक्टर में जाएंगे। जब वो इनफॉर्मल सेक्टर में जॉब करने जाएंगे तो वहाँ सोशल सिक्योरिटी नहीं होगी। जब वहाँ सोशल सिक्योरिटी नहीं होगी तो वहाँ क्या होगा? पॉवर्टी होगी। फिर वो मैनुअल स्कैवेंजिंग पे जाएंगे, समझ रहे हो? तो ये कहीं ना कहीं चार्ट्स आपको याद होने चाहिए आपके दिमाग में। हम बात कर रहे हैं ग्लोबलाइजेशन की और हम चढ़े और, और हम चले गए कहाँ तक? मैनुअल स्कैवेंजिंग तक। इसको बोलते हैं कनेक्शन। कनेक्शन आपको तब तक नहीं आएगा जब तक आपको कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, ठीक है। इसलिए बोलते हैं एक कॉन्सेप्ट होता है सी क्यूब, जिसको मैं डिफाइन करता हूँ इस ट्रायंगल में। पहले आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। जब आपको कोई कॉन्सेप्ट पता लग गया, दिमाग काम आ गया पूरा, आपका समझ में आ गया, फिर आपको सारे पॉइंट्स को कंसोलिडेट करना है। जब आप कंसोलिडेट कर लोगे फिर लास्ट में जाके आपको कनेक्ट करना है। क्यों? ये जो कनेक्ट वाला पार्ट है ना, यही आपका एस्से राइटिंग में काम आता है। तो इसलिए मैं आपको पहले कॉन्सेप्ट भी दे रहा हूँ, मैं आपको चीज़ें कंसोलिडेट भी करा रहा हूँ, और कनेक्ट आप अपने आप कर लोगे। क्यों? क्योंकि आपका दिमाग इतना विकसित हो जाएगा, इतना मैच्योर हो जाएगा कि आपको चीज़ें अपने आप समझ में आने लगेगी। फिर मैंने आपको रिलीजन के बारे में समझाया कि रिलीजन एक्चुअली है क्या। ये एक ऐसा कुरियर है जो ट्रैवल करता है ग्लोबलाइजेशन के लिए। देखो, religion is a courier on which globalisation travels, ठीक है। ऐसा कुरियर है जिसपे ग्लोबलाइजेशन ट्रैवल करता है। जैसे क्रिश्चियनिटी इंडिया में कहाँ से आया? जब अंग्रेज आए उस टाइम से स्टार्ट हुआ। तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव इंपैक्ट क्या रहा रिलीजन के ऊपर ग्लोबलाइजेशन का, फिर नेगेटिव इंपैक्ट भी देखा। फिर हमने उसके बाद एजुकेशन के बारे में भी सेम चीज़ देखी कि एजुकेशन पे पॉजिटिव इंपैक्ट क्या रहा, ग्लोबल लिटरेसी बढ़ गई, वुमेन चिल्ड्रन को अच्छी एजुकेशन मिलने लग गई, आजकल ऑनलाइन अवेलेबिलिटी ऑफ एजुकेशन हो गई, वोकेशनल टर्म्स जो एजुकेशन है ये स्टार्ट हो गया। बट हाँ, कहीं ना कहीं नेगेटिव पॉइंट भी जिसे बोला जाता है commercialisation of education, charging high fees. फिर मैं देखा आजकल बच्चे जो है focus on degree rather than the knowledge, वो नॉलेज पे ज़्यादा डिग्री फोकस कर रहे हैं। ये मैंने आपको बहुत ज़्यादा डिटेल जब चीज़ें पढ़ाई है ना, तो ग्राफ बना के, चार्ट्स बना के बहुत अच्छे से चीज़ें समझाई हैं।
फिर हेल्थ वाला टॉपिक आया। हेल्थ में क्या है, एक्सेसिबिलिटी बढ़ गई है। यूनानी मेडिसिन ले लो, आयुर्वेदिक और एलोपैथिक, कोई भी मेडिसिन आजकल सब अवेलेबल है, एक्सेसिबिलिटी बढ़ गई है। एक medical tourism, medical tourism, medical travel, health tourism और ग्लोबल हेल्थ केयर, ये पूरा एक ही कॉन्सेप्ट है। इसमें क्या होता है, एक rapidly growing practice of travelling across international borders to seek health care service, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जाना हेल्थ केयर सर्विसेज के लिए। फिर टेलीमेडिसिन के बारे में कॉन्सेप्ट मैंने आपको समझाया, देख रहे हो मैं आपको पढ़ा ग्लोबलाइजेशन रहा हूँ, बट मैं उसका इंपैक्ट मैंने आपको इस तरीके से पढ़ाया है कि आपको चीज़ें समझ में आ जाएगी। फिर कुछ नेगेटिव इंपैक्ट जैसे कोरोना वायरस, जीका वायरस, ये सब क्यों आया, ये सब ग्लोबलाइजेशन की वजह से तो आ रहा है दूसरी कंट्रीज में, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको वुमेन के, वुमेन के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ा, पॉजिटिव इंपैक्ट, नेगेटिव और नेगेटिव इंपैक्ट पढ़ा है सारे। फिर मैंने आपको एक चार्ट बनवाया, अगर आपको ये चार्ट समझ में आ गया ना तो आपको सारे लिंकेज, इसे बोलते हैं कनेक्ट करना, जो आप एग्जाम में करोगे कि ग्लोबलाइजेशन बढ़ा, इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन बढ़ा। जब इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन बढ़ेगा तो क्या होगा, कुछ नए नए इनोवेशंस होंगे। जब नए नए इनोवेशंस होंगे तो वुमेन की लाइफ ईजी हो जाएगी, जैसे वॉशिंग मशीन आ गई, देख रहे हो कहीं ना कहीं वुमेन की लाइफ ईजी हो गई, कहाँ से, ग्लोबलाइजेशन की वजह से। कहीं ना कहीं इन चीज़ों की वजह से इंटरकास्ट मैरिज बढ़ गया। जब इंटरकास्ट मैरिज बढ़ा तो वो हस्बैंड ऑफ their choice, तो कहीं ना कहीं डोमेस्टिक वायलेंस भी नहीं होगा, समझ रहे हो। सोशल कॉजेज को भी आप ग्लोबलाइजेशन से लिंक कर सकते हो। जब अब इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा तो वुमेन्स को जॉब मिलेगी, कहीं ना कहीं उनकी डिसीजन मेकिंग पावर बढ़ेगी और वो अपने आप को एम्पावर फील करेंगी, वो एजुकेशन मिलेगी उनको, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने आपको पूरे चार्ट्स बना बना के ना ऐसे लिंकेज समझाए हैं कि आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। फिर ए, अ, मैंने आपको समझाया एल्डरली, एल्डरली में भी क्या पॉजिटिव इंपैक्ट रहे, नेगेटिव इंपैक्ट क्या रहे। फिर ट्राइबल्स को लेके मैंने आपको पॉजिटिव के लिए पूरा एक ऐसा होमवर्क दिया है, बट हाँ होमवर्क से पहले मैंने आपको इतनी चीज़ें समझा दी हैं कि आपको कनेक्ट करना अब आ जाएगा। फिर मैंने आपको नेगेटिव इंपैक्ट समझाया, देखो कितना ब्यूटीफुल समझाया है, अगर समझने की वाली बात है। ग्लोबलाइजेशन बढ़ा, अर्बनाइजेशन बढ़ा, ग्लोबलाइजेशन की वजह से फिर कॉर्पोरेट्स बढ़ गए, तो अब वो क्या करेंगे, डिफॉरेस्टेशन करेंगे। जब वो लोग डिफॉरेस्टेशन करेंगे तो कहीं ना कहीं हेल्थ ऑफ पीपल इम्पैक्ट होगा, कहीं ना कहीं उससे फॉरेस्ट प्रोड्यूस कम हो जाएगा। जब डिफॉरेस्टेशन होगा तो ट्राइबल्स की इकोनॉमी पे भी इंपैक्ट पड़ेगा। देख रहे हो, ये चार्ट्स आपको अच्छी तरीके से अपने एग्जाम में बना के आने पड़ेंगे, ठीक है। और जिसको भी ये चार्ट्स अच्छे से समझने हैं, आप लोग जाके ये Workbook नंबर ये 9 है शायद, Workbook नंबर ये 10 है, ये टेंथ Workbook में आप देखना, मैंने आपको डिफरेंट चार्ट्स बहुत अच्छे तरीके से फॉर्मुलेट करके समझाए हैं, बहुत मज़ा आने वाला है आप लोगों को। फिर मैंने टेक्नोलॉजी के बारे में बताया कि टेक्नोलॉजी में पॉजिटिव इंपैक्ट एजुकेशन, हेल्थ सब में बताया, और नेगेटिव इंपैक्ट जो मैंने आपको अभी तक बताता आ रहा हूँ वही चार्ट बनेगा उसका। फिर एम्पावरमेंट, ये एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट में sustainable development goal, soil conservation, C S R, corporate social responsibility, ठीक है, एनवायरनमेंट मूवमेंट्स, क्लाइमेट समिट्स के बारे में बताया। कुछ नेगेटिव इंपैक्ट्स जो ट्राइबल इंपैक्ट्स, डिफॉरेस्टेशन और पॉल्यूशन। तो ये एक मैंने आपको मोटा मोटा इतना ही समझा दिया कि भैया अगर एग्जाम में आते तो किस तरीके से लिखना है। फिर इंफ्रास्ट्रक्चर पे क्या इंपैक्ट पड़ा, फिर एग्रीकल्चर पे क्या इंपैक्ट पड़ा। तो इस तरीके से हमारी पूरी कॉम्प्रहेंसिव ग्लोबलाइजेशन के इम्पैक्ट की Workbook कंप्लीट हो गई है, ठीक है।
और हाँ, बहुत सारे बच्चों का ये मैसेज आ रहा है कि सर ये जो ब्रह्मास्त्र बैच है पेपर टू के लिए, सर इसमें और क्या-क्या आएगा। देखो भाई, इसमें हम टोटल जो चीज़ें पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले तो मैं आपको टर्मिनोलॉजीज पढ़ाई है मैंने आप लोगों को, किसकी, for international relation. International relation के लिए आपको कुछ टर्मिनोलॉजीज पता होनी चाहिए, कुछ टर्म्स पता होने चाहिए। अगर आपको वो टर्म्स नहीं पता तो आप आईआर इंटरनेशनल रिलेशन नहीं पढ़ सकते। और इंटरनेशनल रिलेशन का एक एसे पक्का से पक्का आपका एग्जाम में आने वाला है। सेकंड चीज़ मैंने आपको पढ़ाई है नॉलेज बूस्टर सीरीज़। ये जो नॉलेज बूस्टर सीरीज़ है इसी को Workbook सीरीज़ भी बोलते हैं। इस Workbook सीरीज़ में क्या है, Workbook बेस्ड आपको एक ब्रेन स्टॉर्मिंग, आपको मतलब इस तरीके से कॉम्प्रहेंसिव आपका दिमाग खोला गया है कि आप एसे में कनेक्ट कर पाओ चीज़ों को, क्योंकि आपको नहीं पता कौन सा एसे आने वाला है, ना मेरे को पता कौन सा आने वाला है। ये तो भाई, ये तो यूपीएससी को भी नहीं पता। यूपीएससी भी जब एग्जाम पेपर कोई एग्जामिनर बनाएगा उसको पता होगा, एग्जैक्टली उसको भी नहीं पता होगा, उसको भी नहीं पता वो पेपर जो बना रहा है वो आएगा नहीं आएगा, तो एग्जैक्टली किसी को कुछ नहीं पता। तो हम लोग इस तरीके से कॉम्प्रहेंसिव स्टडी कर रहे हैं कि आपको चीज़ें बहुत ईजिली कोई सा भी एसे आ जाए आप समझ जाओ। फिर आपको एक बेसिक्स ऑफ इंग्लिश वाली वीडियोस मिलेंगी, क्योंकि आपको पता है CAPF के पेपर टू में इंग्लिश भी आती है। फिर आपको CAPF बेस्ड इंग्लिश मिलेगी, इसमें सिर्फ CAPF को CAPF के बारे में, मतलब CAPF के लिए कैसे इंग्लिश चाहिए एग्जाम में वो आपको समझाया जाएगा, ठीक है। जब ये चीज़ें कंप्लीट होंगी उसके बाद मैं आपको सिखाऊंगा कि एसे लिखते कैसे हैं, प्रेसी कैसे लिखते हैं, आर्गूमेंट कैसे लिखते हैं, और ये सारी की सारी चीज़ें करंट रिलेटेड होंगी। करंट रिलेटेड, ऐसा नहीं है कि आप आज से एक साल पहले करंट पढ़ लो या किसी आईएएस की मैगजीन से पढ़ लो, उससे काम नहीं चलने वाला। तो आपको इसमें एग्जैक्टली वही सब पढ़ो जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, कहीं आपको भागने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और एक हमारा पेपर वन का भी कोर्स है, आप लोग जाके एक बार देखो तो सही, आपकी आंखें खुल जाएंगी, आंखें, ठीक है। चलिए, thank you friends, जय हिंद।